नमस्कार दोस्तों, agriculture leader देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। हमारे चैनल पर आप देखते हैं कि आप खेती बाड़ी करके कैसे अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। तो कृपया इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और जो हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब कर लें। आज हम बात करने वाले हैं अलसी की खेती के बारे में। अलसी का उपयोग तेल और रेशे के लिए किया जाता है। अलसी की खेती उचित प्रबंधन के साथ की जाए तो पैदावार में लगभग दो से ढाई गुना वृद्धि की जा सकती है। अलसी की खेती के लिए उचित जल निकास वाली काली, चिकनी और दोमट मिट्टी उपयुक्त होती है। इसकी खेती के लिए जल भराव वाली मिट्टी उपयुक्त नहीं होती और इसके लिए भूमि का पी एच लेवल सामान्य भी होना चाहिए। जलवायु और तापमान। अलसी की खेती के लिए ठंडी और शुष्क जलवायु उपयुक्त होती है। भारत में इसकी खेती रबी के मौसम में की जाती है, यानी ठंड के मौसम में की जाती है। इसकी खेती के लिए अधिक बारिश की भी जरूरत नहीं होती। जिस जगह चालीस से पचास सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा होती है उस जगह इसकी खेती आसानी से की जा सकती है। जब इसका पौधा विकास करता है उस वक्त अधिक बारिश या बादलों के बने रहने पर इसकी पैदावार को नुकसान भी हो सकता है। अलसी की खेती के लिए शुरुआत से लेकर विकास करने तक सामान्य तापमान की आवश्यकता होती है, लेकिन जब इसके पौधे पर बीज बनने शुरू होते हैं तब इसके पौधे को पंद्रह से बीस डिग्री तापमान की जरूरत पड़ती है। आइए जानते हैं खेत की तैयारी कैसे की जाए। बीज के अंकुरण और उचित फसल वृद्धि के लिए आवश्यक है कि बुआई से पहले भूमि को अच्छे से तैयार कर लिया जाए। फसल कटाई के बाद खेत को मिट्टी पलटने वाले हल से एक बार जोतने के बाद दो से तीन बार देसी हल या फिर हैरो चलाकर भूमि तैयार करनी चाहिए। जुताई के बाद पाटा चलाकर खेत को समतल कर लेना चाहिए, जिससे भूमि में नमी बनी रहे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आप भी हमें खेती बाड़ी से जुड़े कोई भी सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताएं। अगली वीडियो में फिर लेके आएंगे agriculture से जुड़ी कुछ नई बातें। तब तक के लिए नमस्कार।